हेलो स्टूडेंट्स, आइए बच्चों, आज हम इस वीडियो में आपको शब्दरूप लर्न करने का एकदम आसान ट्रिक देंगे। अकारांत, जितने भी अकारांत पुल्लिंग शब्द होते हैं, यानी जैसे बालक, छात्र, राम, देव, गज, नर, अश्व, आचार्य, सिंह, पर्वत, सूर्य, वृक्ष, यानी जितने भी अकारांत पुल्लिंग शब्द होते हैं सभी आपको तुरंत दो मिनट में याद हो जाएगा। केवल आपको लर्न करना है तीन लाइन, एक वचन के लिए एक लाइन, द्विवचन के लिए एक लाइन और बहुवचन के लिए एक लाइन। बस आप ये तीन लाइन को याद अगर कर लोगे तो आपको फिर जितने भी अकारांत पुल्लिंग शब्द हैं सभी का शब्द रूप आपको एकदम फटाफट याद हो जाएगा। तो चलिए बच्चों, हम आपको सिखाते हैं शब्द रूप अकारांत पुल्लिंग शब्द शब्द रूप को लर्न करना एकदम इजी ट्रिक के साथ। इसलिए बच्चों आप शुरू से अंत तक इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा क्योंकि ये आपके बहुत ही फ़ायदे का वीडियो है। तो चलिए हम आपको सिखाते हैं। सबसे पहले बच्चों आप यहाँ पर आपको हम यहाँ पर बालक का शब्द रूप को सिखा रहे हैं। इसका मतलब केवल आपको बालक का शब्द रूप ही याद नहीं होगा, ये अगर आप कर लोगे तो आपको जितने भी अकारांत पुल्लिंग शब्द है, जितना भी मैंने कहा उतना सारा जितने भी अकारांत पुल्लिंग शब्द होते हैं सब लर्न हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको हम सिखा रहे हैं बालक का शब्द रूप लर्न करने का तरीका, यानी अकारांत पुल्लिंग शब्द। सबसे पहले बच्चों शब्द रूप लिखने के पहले आप तो ब्रिलियंट स्टूडेंट्स हो, आपको तो पता ही है, पहले आपको विभक्ति, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन को लिख लेना है। और विभक्ति में आपको पता है प्रथमा से लेके पूरा संबोधन तक होता है, तो इसको भी आपको पूरा लिख लेना है। प्रथमा, द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी, सप्तमी और संबोधन, इस प्रकार लिख लेना है। और फिर आपको करना क्या है, पूरा में जितने भी एक वचन, द्विवचन, बहुवचन है, पूरे में आपको क्या करना है, इस प्रकार बालक बालक जैसे हम पहले से लिख के रख दिए हैं तो उस प्रकार आपको क्या करना है, पूरा में बालक बालक लिख के रख देना है। फिर देखिए कैसे ट्रिक शुरू होगा और आपको एकदम आसानी से याद हो जाएगा। तो सबसे पहले एक वचन के लिए आपको, एक वचन के लिए आपको इस लाइन को याद कर लेना है। क्या है? विसर्ग मेन आयात से से। अब देखिए यहाँ पर इसको कैसे हम तोड़ते हैं। यहाँ पर विसर्ग, ये हो गया विसर्ग का चिन्ह, विसर्ग, और ये जो मेन है इसको क्या करना है, इसको कैसे तोड़ना है, ये तो विसर्ग का चिन्ह हो गया। और यहाँ से खाली हम माँ लेंगे, क्या लेंगे, माँ, और माँ में हलंत दे देंगे, ठीक है, ये माँ हो गया।
फिर यहाँ से हम एन लेंगे, ये जो ए की मात्रा है इसको हम ए लिखेंगे। क्या लिखेंगे? ए, ए लिख देंगे और ये न लिख देंगे, तो ये बन गया एन। ठीक है, उसके बाद ये जो आयात है यहाँ से हम क्या लेंगे? आय। क्या ले लेंगे यहाँ से? आय, और लिख देंगे यहाँ आय। हम यहाँ से क्या ले लिए? आय, यहाँ तक लिए। और फिर इसको हम लिखेंगे अलग से आत। क्या लिखेंगे बच्चों? आत, आत लिख दिए। और फिर यहाँ देखिए, यहाँ पर पहले हम आधा शमी या श इसको हम लिख लेंगे। ठीक है, इसको लिख लिए और ये ए, ये ए, इस प्रकार से हम इसको तोड़ लिए। विसर्ग, फिर ये मेन से, फिर एक बार समझा दे रहे हैं, मेन से आपको म लिखना है या हलंत दे देना है, और एन जो है इसको हम एन लिख दिए, ए की मात्रा को ए लिखे और न को न लिख दिए, एन हो गया। फिर आयात, आयात को हम अलग से तोड़े हैं, आई लिख दिए यहाँ पर, और फिर यहाँ पर आत लिख दिया, यहाँ पर हलंत दे दिए। ठीक है, और श्ये, श्ये को क्या कर दिए, पहले श्या लिख दिए, ठीक है, ये श्या लिख दिए और ये एक ही मात्रा को ए लिख दिए। और इसी जादू से देखिए, इसी यही वाला जादू से, इसी ट्रिक से हम पूरा बालक शब्द रूप का जो यहाँ पर है एक वचन का पूरा लाइन को इसको हम कैसे कवर कर लेंगे। तो देखिए, चलिए हम आपको सिखाते हैं। सबसे पहले क्या था? विसर्ग। क्या था? एकदम दिमाग में रख लीजिए कि पहले प्रथमा में आपको क्या करना है, विसर्ग लगा देना है। हो गया बालका, प्रथमा में विसर्ग लगा दिए, हो गया बालका। फिर क्या था, विसर्ग के बाद यहाँ पर क्या हम सिखाएं आपको, म, म में हलंत लगाना है। तो यहाँ पर बालक में द्वितीया में आप लगा दीजिए यहाँ पर म में हलंत, क्या हो गया, बालकम हो गया। उसके बाद क्या था, यहाँ पर देखिए तो एन, क्या था, एन, तो यहाँ पर लगा दीजिए तृतीया में ए और न, हो गया बालकेन। फिर देखिए तो यहाँ पर क्या था, एन के बाद क्या था, आय, क्या था, आय, तो यहाँ पर आय, आ का मात्रा लगा दीजिए, यहाँ पर आ लिख दीजिए, आ हो गया, और य लिख दीजिए, क्या हो गया, बालकाय। और फिर क्या था यहाँ पर बच्चों देखिए तो क्या था, आत, तो यहाँ पर फिर लगा दीजिए, यहाँ पर पंचमी में यहाँ पर क्या लगा देंगे, आत, यानी आ की मात्रा को लिख देंगे, आ हो गया, और तमे हलंत, बालकात हो गया। और फिर क्या था यहाँ पर, श, यहाँ पर क्या सिखाए थे हम, यहाँ पर श और फिर ए, तो यहाँ पर आप लगा दीजिए श, यहाँ पर षष्ठी में आपको क्या लगा देना है बच्चों? आधा श में य हो गया बालकस्य। और फिर सप्तमी में क्या लगाना था? ए, तो यहाँ लगा दीजिए ए, ए की मात्रा हो गया बालके। और संबोधन में यहाँ पर हे लगाने पड़ता है, हे लगाइए और बालक ऊपर में जो रहता है वही यहाँ नीचे भी रहता है और यहाँ पर ये चिन्ह लगा दीजिए। हो गया आपका पूरा बालक का जो एक वचन था वो पूरा देखिए आपका कवर हो गया। ये फर्स्ट वाला लाइन जो आप याद किए उसी के बेस पर देखिए आपको पूरा एक वचन यहाँ प्रथमा से लेके देखिए संबोधन तक पूरा हो गया है। इसी बेस पर संबोधन को आपको चिंता नहीं करना है क्योंकि ऊपर में जो रहता है वही नीचे हो जाता है और खाली हे लगा देने पड़ता है और उसका जो चिन्ह होता है उसको यहाँ लगा दिया जाता है। अब चलिए आ गया समझ में बच्चों एक वचन कैसे करके हम लिख लिए। आप देखिए सेकंड वाला द्विवचन का, द्विवचन का तो बहुत ही इजी है, फटाक से आपको याद हो जाएगा। यहाँ पर आपको क्या याद करना है कि दो औ, दो औ, ठीक है, और तीन आभ्याम, तीन क्या होगा आभ्याम, और दो यो हो, दो यो हो, यो लगा के विसर्ग। तो चलिए हम इसका द्विवचन का पूरा बना लेते हैं, पूरा लाइन को हम बना लेते हैं एकदम आसानी से। तो पहले क्या था, दो औ, यानी दो औ को लगा देना है, तो यहाँ लगा दीजिए दो औ, एक औ बालकौ और यहाँ पर और एक औ हो गया, दो औ बालकौ बालकौ, दो औ का हो गया पूरा। अब क्या लगाना है आपको, तीन आभ्याम लगाना है, तो आभ्याम लगा दीजिए, आ की मात्रा दे दीजिए और भ्याम लगा दीजिए, हो गया बालकाभ्याम। तो तीन ठो आपको ऐसे लगाना है, तीन बार आपको करना है इसको रिपीट, बालकाभ्याम बालकाभ्याम बालकाभ्याम, हो गया। ये लाइन भी आपका कवर हो गया जो यहाँ पर था तीन आभ्याम, ये भी खत्म हो गया। अब क्या करना है, दो यो हो, दो यो हो, तो चलिए आभ्याम के बाद दो यो हो लगाना है, तो यहाँ लगा दीजिए बालकयो, यो हो लगा दीजिए बालकयो। ये कितना टाइम्स, टू टाइम्स लगाना है आपको, हो गया बालकयो बालकयो लगा देना है। और इसमें संबोधन में आपको क्या करना है, ऊपर में जो रहता है जैसे बालको है तो इसको बालको कर दीजिए, सेम ऊपर वाला जो प्रथमा होता है, प्रथमा विभक्ति के अनुसार ही संबोधन होता है और आगे आपको हे लगा देना है और इस चिन्ह को दे देना है। हो गया आपका संबोधन कवर। ठीक है, यानी आपको द्विवचन समझ में आ गया है। ये बहुत ही आसान ट्रिक था। अब आपको क्या करना है, बहुवचन में आपको देखना है। तो चलिए हम बहुवचन का लाइन में आ जाते हैं। बहुवचन में क्या आपको ये दिमाग में रखना है, आ, आ, आन, ऐ, दो एभ्या, आनाम, एशु। याद रखिएगा इस लाइन को, आह, आन, ऐ, दो एभ्या, आनाम, एशु। आपका दो मित्र का नाम है, दो दोस्त का नाम याद रख लीजिएगा। एक का नाम आनाम और एक का नाम ऐशु। हो गया। तो चलिए हम अब इसको थर्ड लाइन को करते हैं इससे। ठीक है, तो चलिए इसको हम करते हैं। तो चलिए ये बहुवचन को करते हैं। यहाँ ऐसु नहीं होगा, गलत हो गया, एसु, एसु। एक दोस्त का नाम क्या है, आनाम, और एक का नाम क्या है, एसु। याद रखिएगा, आनाम एसु। ठीक है, तो चलिए हम इसको थर्ड लाइन को इसी के माध्यम से पूरा कवर कर देते हैं। पहले क्या था, आहा। पहले क्या है यहाँ पर, आहा। देखिए फर्स्ट में, तो यहाँ पर क्या कर देंगे हम, आहा, आ की मात्रा डाल देंगे और यहाँ विसर्ग लगा दिए, बालका, बालका हो गया। उसके बाद क्या है यहाँ पर देखिए, आन। क्या है, आन। तो यहाँ पर आ की मात्रा लगा दीजिए और न, न में हलंत, यहाँ पर भी हलंत लगा दीजिए आन में, तब याद रहेगा। ठीक है, उसके बाद क्या है, आपको क्या लगाना है, यहाँ पर देखिए ए, ए लगा के और विसर्ग। तो चलिए इसमें लिख देते हैं, इसमें क्या कर देते हैं, ए की मात्रा डालने होगा और विसर्ग, बालकै, बालकै हो गया। उसके बाद दो एभ्य, दो क्या है, एभ्य, तो आपको यहाँ लगा देना है ए की मात्रा, ए की मात्रा लगा दिए, आधा भ में य और विसर्ग, बालकेभ्य। तो दो बार था, टू टाइम्स था, यहाँ पर भी कर दीजिए, बालकेभ्य, बालकेभ्य हो गया। उसके बाद क्या था, दो दोस्त का नाम आपका क्या था, आनाम एशु, आनाम एसु, याद रहेगा। तो चलिए यहाँ पर कर दीजिए आनाम, यहाँ पर आपको आनाम लिखना है, आ की मात्रा लगा दिए और नाम लिख दीजिए, बाल का नाम क्या हो गया, बाल का नाम। और एशु, तो एसु में ए की मात्रा लगा दीजिए, बाल के, और शु लगा दीजिए यहाँ पर, बालकेशु। और यहाँ पर संबोधन में क्या सिखाए, जो ऊपर में रहता है प्रथमा में सेम टू सेम वही आ जाता है संबोधन में। तो यहाँ लगा दीजिए बाल का, और यहाँ आगे हे लगाना है और यहाँ संबोधन का चिन्ह को लगाना है। हो गया पूरा आसान ट्रिक। तो आपको इसमें ये तीन चीज़ को एकदम अच्छा से याद कर लेना है, तो आपका पूरा शब्द रूप क्लियर हो जाएगा। ठीक है बच्चों, तो चलिए इसको एक बार हम शुरू से आपको पढ़ा दे रहे हैं, बालक का शब्द रूप को एकदम अच्छा से पढ़ा दे रहे हैं। ठीक है, विभक्ति, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन। प्रथमा, द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी, सप्तमी संबोधन। बालका, बालकौ, बालका, बालकम, बालकौ, बालकान, बालकेन, बालकाभ्याम, बालकै, बालकाय, बालकाभ्याम, बालकेभ्य, बालकात्, बालकाभ्याम, बालकेभ्य, बालकस्य, बालकयो, बालकानां, बालके, बालकयो, बालकेषु, हे बालक, हे बालको, हे बालका। तो बच्चों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, ये ट्रिक अच्छा लगा तो कमेंट करके बताइएगा ये शब्द रूप लर्न करने का तरीका जो था, जो आसान ट्रिक था वो कैसे लगा। और लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा ताकि आपके दोस्त भी सीख सके। और अगर पहली बार मेरा चैनल को देख रहे हैं तो ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो फिर मिलते हैं कोई नए वीडियो के साथ। Thank you so much, bye bye.